मज़दार squatी रेसिपी आज मैं आपके साथ श्यर करने वाले हूं यह सववेइं बहुत ही जादा मज़दार बनकर त्यार होती हैं आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट हो मज़दार यह सववेया बनकर त्यार हो चुकिए है तो इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने दो packet सवईयों के लिए हैं अगर आप चाहें तो इसे कम या जादा quantity में बना सकते हैं सबसे पहले आपको सवईयों कोची तरीके से इस तरह मिक्स करना होगा ताकि सवईयों टूटकर बिल्कुल चोटे पीसे में हो जाएं दोनों सवईयों के पीस को मैंने अच्छी तरीके से करश कर दिया है इसे एक साइट पे रख दें अब आपको एक पेन लेना होगा इसमें आप 3 टेबल स्पून जितना गी डाल दे गी में 5-6 अदर इलाइची डाल दे और इसमें आपको सवईयों एट करनी होगी लोफ दिम पे सवईयों पहुची तरीके से मिक्स कर दे और 2-3 मिनट तक सवईयों को आप इसमें पकाएं इससे सवईयों सॉफ्ट हो जाएंगी और इनका कलर जो है वो जेंज हो जाएगा जब इस तरह का सवईयों का कलर हो जाए तब इसमें आप मिल्क एट कर दे मैं इसमें 3 लेटर मिल्क का इस्तमाल कर रही हूँ अगर आप चाहें तो ज़्यादा क्व इसमें तक सवईयों 10-15 मिनट में बनकर त्यार हो जाती है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार ये सवईयों बनकर त्यार होती है आप घर में इन्हें आसानी से बना सकते हैं तीन जट जतना मैंने।मय मिल्क एट करें, चुप करने, करने लगे हैं। मैंने शुगर डालाएं service क कूशनक रखने मीटास में वाइट करना बूला, कूशे फूद्ट में अखिए रहां शब्वर आनीजारम। 10 मिनट तक मेडियम फ्रेम पे आप इसे पकाएं साथ ही इसका चमच भी चलाते रहें आप देख सकते हैं दूद काफी हगतर जो है वो सुखना शुरू हो चुका है और इस तरह सवयों का कलर हो चुका है यह सवयों बहुत ज़्यादा मज़ेदा बनकर त्यार होती है जब भी आप इन सवयों में गी डालें तो गी का हिस्तमार करें वाइल ना डालें इसमें पारी कटा हुआ ड्राइफूट में नेट कर दिया है अब सवयों बिलकुल बनकर त्यार हो चुकिए जब यह ठंडी होगी तो ज़्यादा गाड़ी हो जाएंगी इस टाइम आप इसकी फ्लैम को उफ कर दे और इसे सब कर दे एक से तो गंटे के लिए जब आप इन्हें फ्रिस में रखेंगे तो ज़्यादा मज़ेदार यह सवयों बनकर त्यार अगर आपको मिठी सवयों ब जब नग्टे आपके लिएके लिए